नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel V2 Nursing पे। दोस्तों आज एक बहुत बड़ी अपडेट लेके हम आए हैं जो कि एमपी नर्सिंग काउंसिल की तरफ से है। आपको याद होगा एमपीएनआरसी ने सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट जो है जारी कर दिया है, ठीक है। अब बहुत से लड़के सप्लीमेंट्री में पास कर गए हैं और बहुत से ऐसे लड़के भी हैं, लड़कियां भी हैं जो कि सप्लीमेंट्री में भी पास नहीं कर पाए हैं, ठीक है। जो जो सप्लीमेंट्री में पास कर गए हैं वो तो सेकेंड ईयर में अपीयर हो जाएंगे, लेकिन जो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम में पास नहीं हो पाए हैं उनका फिर से उनको जो है कि फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम एक बैक लग गया, उनको फिर से जो है फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपके college ने आपका एग्ज़ाम फॉर्म जो है भरा है या नहीं भरा है? क्योंकि एग्ज़ाम फॉर्म का डेट आपको पता है, एग्ज़ाम फॉर्म का डेट जो है लास्ट 19 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है, ठीक है, 19/4 तक बढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो आपको जो है कि जो पास नहीं कर पाए हैं सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम, ठीक है, जो सप्लीमेंट्री में पास नहीं कर पाए हैं उनके लिए क्या है कि वह अपने कॉलेज में संपर्क करिए और उन्हें याद दिलवाइए कि आप सप्लीमेंट्री में पास नहीं कर पाए हैं। क्योंकि मेरे पास बहुत से ऐसे लड़के का मैसेज आया था जो सप्लीमेंट्री में, जिस समय सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम फॉर्म भरा रहा था उस समय भी कॉलेज ने उनका एग्ज़ाम फॉर्म छोड़ दिया था, नहीं भरा पाया था, ठीक है। तो ऐसी गलती आप लोग ना करें, एक बार कम से कम जो है आप कॉलेज में आ, कम से कम ये बता दीजिए कि आप सप्लीमेंट्री में पास नहीं कर पाए हैं, तो आपका जो है एग्ज़ाम फॉर्म वापस से फर्स्ट ईयर का भरा जाएगा, ठीक है। वापस से जो है आपका एग्ज़ाम फर्स्ट ईयर का भरा जाएगा, आप इस तरह से इन्फॉर्म कर दिया। जो पास कर गए हैं तो उसका जो है कि ऑलरेडी एग्ज़ाम फॉर्म कॉलेज भर दिया जाएगा कॉलेज के द्वारा। तो आप खुद से कैसे चेक कर सकते हैं कि college ने आपका एग्ज़ाम फॉर्म भरा है या नहीं भरा है? Supplementary result आने के बाद आप एक बार चेक कर लीजिएगा। तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप कैसे जो है कि आप अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। उसके बाद रिज़ल्ट तो आपने देख लिया होगा, आप कैसे चेक कर सकते हैं कि college ने आपका एग्जामिनेशन फॉर्म जो है कि भरा है या नहीं भरा है, ठीक है। फर्स्ट ईयर वाले, सेकेंड ईयर वाले दोनों देख सकते हैं इसको, ठीक है। और जो सप्लीमेंट्री में पास नहीं हुए हैं उनका भी फॉर्म जो है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, और जो पास नहीं भी हुए हैं वो भी अपना फॉर्म देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आपको वो दिखाते हैं। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर जो हमारा वीडियो अच्छा लगता है आपको, इन्फॉर्मेटिव लगता है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा। क्योंकि हम ऐसा देखते हैं, हम आप अपने डाटा में, यूट्यूब के डाटा में, कि बहुत से हमारे व्यूअर जो हैं आते हैं, देखते हैं और वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कम से कम चैनल पे आते हैं तो सब्सक्राइब कर दिया कीजिए, ठीक है दोस्तों, इससे मेरा भी थोड़ा सा एक मनोबल बढ़ता है ताकि हम आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वह हम आपको दिखाते हैं कैसे आपको चेक करना है। तो देखिए दोस्तों, आपको सिंपली क्या करना है, आपके फ़ोन का गूगल खोल लेना है। ठीक है, गूगल खोलने के बाद आपको क्या करना है, आपको M P N R C, M P N R C online dot O R G, ठीक है, ओ आर जी आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप ये अनटाइटल्ड में जाइएगा तो आपको इस प्रकार का एक पेज खुलेगा। ठीक है, फिल एग्ज़ाम फॉर्म, इस पर आप जब क्लिक कीजिएगा तो आपको इस प्रकार का एक टैब खुलेगा, जहाँ पे आपसे आप देखिएगा यहाँ आपसे enrollment नंबर मांगा जाएगा, डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा और आपसे ये पूछा जाएगा, ठीक है, कि आप किस ईयर का फॉर्म भर रहे हैं। इसमें देखिए ANM फर्स्ट ईयर का भी एग्ज़ाम आप लोगों के साथ ही होना है, तो ANM फर्स्ट ईयर का, GNM new first year का, GNM सेकेंड ईयर का। ठीक है, तो आपको कैसे आप सेलेक्ट करना है, आपको कैसे चेक करना है, हम आपको एक नए वीडियो में फिर से बताने वाले हैं। तो आपको सिंपली हम जो है पहले आपको सेकेंड ईयर का दिखाते हैं, आपको एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, आप देखिएगा। तो हम सिंपली यहाँ क्या करेंगे, देखिए हम enrollment नंबर डाल रहे हैं, एक स्टूडेंट का है, और यहाँ पे जो है हम जो है उसका डेट ऑफ बर्थ डाल रहे हैं। उसके बाद वो किस ईयर का है, ठीक है, तो वो जो स्टूडेंट है वो सेकेंड ईयर का है, तो हम यहाँ पे सिंपली सेकेंड ईयर का क्लिक करेंगे। आप देखिएगा किस प्रकार से टैब खुलता है वहाँ पहले, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से आपको पेज ओपन होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ यहाँ ये जो तीन डॉट देख रहे हैं ना, ये तीन डॉट जो देख रहे हैं वहाँ पे क्लिक करना है। तो आपको ये रिपोर्ट देखिएगा, यहाँ रिपोर्ट करके आया है, ठीक है, तो आपको ये रिपोर्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद अब देखिए आपको इस प्रकार का आपका जो कॉलेज है, आप, आपका जो भी कॉलेज है उन्होंने आपका पेमेंट कर दिया होगा। अगर जो कर दिया है तो इस प्रकार का पेज आपके यहाँ ओपन हो जाएगा। आप उसमें देखिएगा तो यहाँ पे पेमेंट रेफरेंस आईडी भी आपको शो करेगा, ठीक है। इज़ that means कि आपका फॉर्म जो है कॉलेज ने भर दिया है, ठीक है। आगे बढ़िए, यहाँ पे एक्शन के पास देखिएगा, ठीक है, देखिए यहाँ एक्शन है ना, यहाँ पे आपको यहाँ क्लिक करना है। जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपको इस प्रकार का एक पेज ओपन होगा प्रिंटर में। आपको बैक करना है और यहाँ से आपको देखिए, ठीक है, देखिए एग्ज़ाम एप्लीकेशन नंबर आ गया, enrollment नंबर, कॉलेज का नाम, ठीक है, कहाँ कॉलेज है, कौन सा ईयर है, एग्ज़ाम कौन सा आप रेगुलर दे रहे हैं, एक्स दे रहे हैं, यहाँ पे आपका पेमेंट आईडी, ठीक है, यहाँ देखिए आपका फिर इस प्रकार से सारा डिटेल जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद आपके सारे सब्जेक्ट और आप अपना आंसर जो है किस भाषा में देना चाहते हैं, तो यहाँ हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा, आपका सारा सब्जेक्ट रहेगा। इस प्रकार का पेज आपको ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा ये ओपन करने में तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम आपका, हम आपको असिस्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये सेकेंड ईयर का था, ठीक है। अब हम आपको फर्स्ट ईयर का शो करते हैं, ठीक है, जिनका कि Supplementary में क्रॉस लगा हुआ है। यहाँ से सिंपली हम साइन आउट कर देंगे। उसके बाद फिर से वापस हम यहाँ आएंगे तो यहाँ पे उस बच्चे का हम जो है enrollment नंबर डालेंगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, ठीक है। यहाँ यहाँ पे देखिए डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद वो कौन से ईयर का है, Supplementary में वो फेल कर गई थी, ठीक है, तो वो सेकेंड ईयर में होना चाहिए था उनको, अगर जो पास कर जाती तो वो सेकेंड ईयर में होती, लेकिन पास नहीं कर पाई इसीलिए फर्स्ट ईयर में है। तो आपको यहाँ फर्स्ट ईयर में क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे लॉगिन जब कीजिएगा तो देखिएगा फिर उसी प्रकार का पेज खुलेगा। आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए उसका एग्ज़ाम फॉर्म अभी नहीं फिलअप हुआ है। अगर जो एग्ज़ाम फॉर्म, फॉर्म अगर जो फिलअप हो चुका होता तो यहाँ एग्ज़ाम फॉर्म नहीं शो करता, सिर्फ रिपोर्ट शो करता, ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए आपका ये सारा खुल जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। देखिए enrolment number, name, father's name, ठीक है। उसके बाद डीओ भी, ये फॉर्म अभी फिल नहीं हुआ है सारा, ये ट्रिनिटी कॉलेज भोपाल की है, ठीक है। अब देखिए अब जिस सब्जेक्ट में आप फेल हैं उसका आपको फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो ये बायो साइंस में फ़ेल कर गई थी, तो इनको बायो साइंस का जो है फॉर्म भरना होगा कॉलेज के तो थ्रू। उसके बाद फिर ये एग्ज़ाम देने के बाद वो पास कर जाएगी। तो फिर जब अगले सेकेंड ईयर में जब एग्ज़ाम होगा इनका, तो फिर वो अगले सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम में अपीयर होगी, ठीक है। तो मतलब एक साल का इसका जो है एक बैक लग गया है, ठीक है। तो ये था। अगर जो आप ये सेकेंड ईयर वाली हैं, अगर जो सेकेंड ईयर का फॉर्म अगर जो हम इसका देखते हैं एक बार से फिर से सेकेंड ईयर में अगर जो इसका फॉर्म हम फिलअप करके देखते हैं तो देखिए क्या दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सेम उसी कैंडिडेट का सेकेंड ईयर का फॉर्म भरते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए ओपन हो गया है, ठीक है। सेकेंड ईयर का भी इसका ओपन हो गया है, ठीक है, क्योंकि इनका डाटा भी यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। आप एक बार कॉलेज से कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है, कि वो सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम भी दे सकती हैं या नहीं, ठीक है, क्योंकि मॉर्निंग शिफ्ट में फर्स्ट ईयर का होगा और इवनिंग शिफ्ट में जो है सेकेंड ईयर का होगा। अगर जो एक सब्जेक्ट में क्रॉस है, ठीक है, तो एक सब्जेक्ट में क्रॉस है तो आप एक बार कॉलेज से कंफर्म कर लीजिएगा, हो सकता है आप लोगों का सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम भी हो जो एक पेपर में फ़ेल है, ठीक है।
तो आप उनसे संपर्क कर लीजिएगा कॉलेज से, जो भी जिसका भी इस तरह का प्रॉब्लम है, सप्लीमेंट्री में किसी एक पेपर में या दो पेपर में फेल हैं तो वो कॉलेज से पूछ लीजिएगा कि उसका फर्स्ट ईयर का भी एग्ज़ाम होगा और सेकेंड ईयर का भी एग्ज़ाम होगा, ठीक है। एक बार उनसे आप कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको यही था जानकारी जो कि आप चेक कर सकते हैं खुद का enrollment नंबर और डेट ऑफ बर्थ से कि कॉलेज ने आपका फॉर्म भरा है या नहीं भरा है, ठीक है। तो बहुत से ऐसे लड़के हैं जिसका एग्ज़ाम अभी तक फॉर्म नहीं भरा है, क्योंकि एग्ज़ाम का लास्ट डेट जो है वो 19 अप्रैल तक हो गया है। तो बहुत से कॉलेज वाले जो है अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं। तो जो भी सप्लीमेंट्री फेल कर गए हैं या पास कर गए हैं, एक बार कॉलेज को कंफर्म करा दीजिएगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। थैंक यू, धन्यवाद।